नमस्कार, मैसल्फ मलिका पर्वीन, असिस्टेंट प्रोफेसर, गोवर्मेंट लॉप पॉलेज, बीक करने हैं CPC में हमने, LMU फाइनलियर का सब्जेक्ट CPC, CPC में हमने पहले order 7 तक किया है आज हम order 8 करते हैं, order 8 क्या कहता है, order 8 मैंने जैसे पहले बताया order 6, 7, 8, तिनों ही related है, जुड़े हुए है order 6 तो क्या बताता है, अप्लेटिंग अभीवचन क्या होता है वादपत्र और लिखित कथन दोनों ही अभीवचन होते है तो order 7 तो ये बताता है, कि वादपत्र लिखते समय या विहिचित करते समय हुआ हमने किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जो कि हमने पिछले वीडियो में किया था अब आज हम order 8, order 8 में क्या लिखा है, तीन चीजे order 8 में हम पढ़ेंगी return statement यानि जबाब दावा, कौन परस्तुद करता है, परतिवादी परस्तुद करता है, ठीक है और मुझराई के दावे, set of और counter claim यानि परति दावा, ये तीन चीजे order 8 में समाहित की गई है तो हम आज order 8 श्टार्ट करते हैं, ठीक है order 8 में तीन चीजे आएगी, return statement लिखित कथन, set of मुझराई के दावे, और counter claim परति दावा ये तीन चीजे order 8 में बताएगी है, जूँकि मैंने याँ पर लिख लिए, ठीक है तो order 8, rule 1 क्या कहता है, लिखित कथन, लिखित कथन कौन पेश करेगा, पर्दिवादी पेश करेगा, पर्दिवादी त्वारा, return statement में पस्तुद किया जाता है ये बात हैं पहले भी कहीं पढ़के आये थे, कि पर्दिवादी अपना जबाबदावा पस्तुद करता है कहां पे पढ़ा था? section 27 में पढ़ा था, और order 5, rule 1 में पढ़ा था, कि जब वाग्द सम्यक रूप से संस्तित हो जाता है तो पर्दिवादी के नाम समन निकाला जाता है, कि लिए निकाला जाता है? कि वो अपना जबाबदावा पस्तुद कर चुकिए, कर सके तो यहां पर order 8, rule 1 यह कहता है कि जब पर्दिवादी पर समन की तामील हो चुकी यानि उसको पूचना मिल चुकी है, कि मेरे विरुद ये वाग्द संस्तित किया लिया है, यानि समन की तामील हो चुकी है संबन के तामीर की तारीक से जिस दिन उसको पूझना नोटिस हो गया है कि मेरे वड़िवार सस्टत हो गया यानि सामन की तामीर की तारीक से 30 दिन के भीतर 30 दिनों के भीतर पढ़तिवादी को अपना जबाबदावा लिखिन गत्था नैले में पसुत करना हो क्या करना होता है जबाब दाना है यानि वादी ने जो बात कही वाद पत्र में उसका जबाब पश्टू करना होता है पड़्टी वादी को पर्धिवादी को यानि जब समन की तामील हो चुकी है तो तामील की दिनाख से मैं बुरू तामील की दिनाख से ना की वाद सर्स्तित करने की दिनाख से यानि तामीर के दिनाख से पर्दिवादी को 30 दिन के भिस्तर अपनी पर्दी रक्षा का लिखित कफ़र जबाबदावा reason statement नयाईले में पस्तुत करना हुता है और मान दो अगर पर्दीवादी इन 30 दिन के भिस्तर अपना जबाबदावा लिखे कठन परस्तोष नहीं कर पाता है तो न्यायले अगर युक्ति युक्त समझता है तो उसे अदिक्तम time period दिया जा सकता है 90 दिन यानि समध्था में ये दिनाग से 90 दिन के भीतर भीतर वो अपना जबाब दावा परस्तोष कर सकता है अधिक्तम time period है यह 90 दिन, इन 90 दिनों में वो 30 दिन inclode है, यह extra नहीं दिये जा रहे 90 दिन, वो 30 दिन इसमें inclode है, यानि 90 दिन अधिक्तम time period है, अगर इस 90 दिनों में वो अपना जबाब दवा परसुत नहीं करता है, तो न्यायलिय इसके विल कारवाई कर सकता है, ठीक है? यहाँ पर 30 दिन में करेगा, और 30 दिन में नहीं कर पाता, और न्यायलिय यूट्योप समझता है, तो वो 90 दिनों में अपना जबाब दवा परसुत कर सकता है, यह 90 दिन अधिक्तम time period है, जबाब दवा परसुत करने के, यह नच चाहता है, order 8 rule 1a, इसने कह रहा है, कि दस्त सावेजों या जिन डॉकमेंट पे अपनी पड़ती रक्षा depend करना चाहता है, उन दस सावेजों को वो लिखित कतन के साथ में एक सूचित सा लगन करेगा, कि भी इन इन दस सावेजों पर मैं अपनी पड़ती रक्षा depend करता हूं, वो उन दस सावेजों के सूची लिखित क इसके साथ में उन दसाविजू की एक copy यानि उनकी पड्टि-लीपी नए एक फाइल करेगा तो ऐसा हिए दसाविजू से और जाहिए ओर पड़के आये पकी 5 कहां पर पीपड़ा था order 5 rule 7 में कि पर्तिवादी जिन दस्तावेजों पर अपनी पर्तिरक्षा डिपेंड करना चाहता है वो समन किया जाता है कि आप उन्हें नैले में पस्तूत करो और ऐसा ही इस order परा था हमने order 7 rule 14 दस्तावेजों के शुक्तिन वादि जन्हें दस्तावेजों को रिल्थे करना चाहता है उन्हें दस्तावेजों को पसुत करेंodes परी उर्र, पान्झ चैन स्वाशाशती और लुछ ट्रिम्रेंजऑज निर्फेंक शाहती है लेकिन कौन से ऐसे दसावेज है जिने अब पसुद करने के लिए बाउंड नहीं है दो बाते एक तो वो अगर वादी के साक्षियों की पर्ति प्रिक्षा यानि क्रॉस आध ग्रमिनिशन के लिए रिखना चाहता है उन दसावेजों को वो पेश करने के लिए बाउंड नहीं है वादी के साक्षियों की पर्ति परिक्षा यानि क्रॉस अग्जामिनिशन करने के लिए वो रखना चाहता है तो उन दसावेजों को पेश करने के लिए वो बाउंड नहीं है साथ में ही अगले अपनी इसमर्ती ताजा करने वाले कोई डोकुमेंट है उन्हें भी वो ग्याली में पीश करने के लिए बाउंड नहीं है और अगर वो ये कह दे कि कोई दर्तावेज है जिस पर मैं पर्तिरक्षा डिपेंडि करना चाहता हूं लेकिन वो मेरे कबजे में नहीं है वादी के कबजे में है तो इस बात का भाव या इस बात का कर्थन भी वो अपने जवाबदावे में लिखित में करेगा साथ में ही अगर कोई दस्तावेज उसे पेश करना था पेश करना था लिकित कर्थन के साथ में ही लेकिन वो उस समय पेश नहीं कर पाता है बाद में जब साक्षे के रूप में उन दस्तावेजों को लिया जाता है तो बाद में पेश किये गए दस्तावेज को नयायले ऐसे साक्षे के रूप में तब तक यूज नहीं लाएगा जब तक ये नयायले परमिशन ना देते यानि जो दफ्कावेश इसने निखिसकत्र में उसके साथ भी पेश किया उन्हें तो वो साक्षे के रूप में यूज लाया जा सकता है लेकिन बाद में अगर कोई अर्थिरिक डॉकुमेंट नयाले की अनुमते से उसने फाइल किया है तो नयाले अनुमते देगा नयाले पर्मिशन देगा तो भी उससे साक्षे के रूप में यूज लाया जा सकता है ठीक है नेट्स आता है रूल टू और एट रूल नए तत्थों का विशेशता है अभिवचन करना क्या होता है कि जब वात्पत लिखा जाता है तो उसमें फैट लिखे जाते कि यह है कि पर्टिवादी ने यह कहा यह है कि पर्टिवादी ने किराय भूता नहीं दिया कि उसने इस तारीक को मना किया कि राय देने से मतलब जो तत्थे लिखे जाते हैं हर एक तत्थे का पड़ती वादी को इंकार करना होता है डिनाय करना होता है कि कैसे इस करेगा डिनाय हो वह लिखेगा कि वादी के वादपत्र के पहरा संख्या एक मुझे स्विकार नहीं है पहरा संख्या तीन मुझे स्विकार नहीं है ऐसे करके वो हर एक अभी वचल का इंकार करेगा थे अगर वो अपनी और से कोई नई बात कहना चाहता है नया कठ्थे नया वर्यग को बताना चाहता है कि जैसे मालोग दावादा वादी कहता है कि बिकुरायदार है यлिश्चा के कि拈 है कि तो ए Михре मना करेगा कि हां मैं ने किरया दिया था मैडिया था या या यह पहले तो वाड़ पत्र वालें तथ्यों से इंकार करता है उसके बाद में अगर बढतिवार्दी को कोई बात कहनी है अपनी रक्षा में कोई अत्रीक्त कथन न्यायवे को बताना है तो आत्रीक्त जर्थन डालेगा पॉइंट और उसके नीचे यह है कि पड़तिवार्दी के द्वार्वार्दी को किरया बुखतान कर दिया गया था या फर्वरी या जन्वरी फर्वरी का एड्वांसरी किरया बुखतान कर दिया गया था या इनके बीच में कॉंटेक्ट हुआ था कि तीन म है वो एक साथ में पढ़नेंगे इन एक साथ में पढ़ने का मतलब यह है कि इसको आसाने से समझ में आ जाएगा नयजिश सुभा राओ ने बादत एंड कंपनी वर्सिस इस इंडिया कंपनी ट्रेडिंग कंपनी में यह बताया कि इन तीनों रूल को एक साथ इसलिए पढ़ना चीजिए कि सीपीसी में सिरीपत्रिया सहिता में जो लिखित कखन या जबाबगारा तयार करिया जाता है उसमे यह बेसे वर्सिश साहिता मिलती है तो ग्रूल तीन कैसा जो गूल देनाइं किया जा रहा हूं वह रिनेचन होगा मतला तरा यह जो जडाल फेला है अज़री तो प्तली वादी यह वांगशी बिल्स में यहां हो जो दावा कि है मुझे स्विकार नहीं ऐसे अखना क्या नहीं निंघानर करना कि किसी थे दोग प्रिकर नहीं है मिठ संख्या 3 संख्या 3 मुझे सुइकार नहीं है। हर एक पेरे का वी निदश पह डिनाय करेगा। ऐसा नहीं कह गिए कि यहांज़े मुझे सुइकार नहीं, ऊसे हर एक पेरे का डिनाय करना हैं। इंकार करना होगा, next आता है इसमें, next जो आ रहा है, कि वाग छल पूर्वक प्रेख्छाद दिनाय करना, यानि हर एक पैराथा जो इंकार करेगा, उसे वड़न सहीत इंकार करेगा, टाल मटोल की हिसाब से इंकार नहीं करना कि जो वादी ने बात करें लोह तो मैंने वहां गया ठाय यह उआ था यह हुआ था ऐसा इंकार डिनाई नहीं करना बलकि जो डिनाई किया जाएगा वह वर्नल सही हिग आगे एक वाद करता है स्वामी प्रू के लिए भूमी की मालिका नाहग के लिए जो कि बी के कबजे में यह कहता है मैं इसका स्वामी हूं मुझे इसका कबजा दिलाया जाए और भी उसके कबजा धारी है यह इसका मालिक नहीं है तो वहाँ पर बी को जब जबाब दावा पस्तुत करेगा तो वो यह बताएगा कि मैं किरायदार नहीं हूं वादी में जो दावा किया है कि वो मालिक है वो मालिक नहीं है मुझे यह संपत्ति न्यासी होने की हैसे से मिलिये है या किसी का एलान होने की हैसे से मिलिये यानि वो वर्णन सहीत बताएगा कि मुझे वादी के यह दावे क्यों स्विकार नहीं है यानि वादी द्वारा वाद में कही गई हर एक तथ्थे का वो इनकार वर्णन सहीत करेगा ठीक है तो तीन रूल क्या कहा है कि जो प्रख्यार करने का हर एक तथ्थे का डिनाई करेगा जो डिनाई करेगा वो वर्णन सहीत करेगा नेक्स आता है गूल पाँच कि वी निर्दिष्थे रएक जहां अगर वो इस तेश्य रूप से डिनाई नहीं करता है हर एक तथ्थे का पर्टिवादी वादी के दावे के तथ्थे का वी निर्दिष्थे है डिनाई नहीं करता है तो यह माना जाएगा कि पर्टिवादी वादी ने उन तथ्थे को स्विकार कर लिया है अगर वो डिनाई नहीं कर रहा है चुप चा बैठा है कि मुझे तो स्विकार नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ उसने स्पिसिफिक डिनाई नहीं किया है इसलिए यह माना जायेगा कि वादी के वाद में कहेगे तथे परती वादी को स्विकार है और स्विकार किये तथों को उसके विरुद यानि परती वादी के विरुद साक्षे के रूप में योज़ लाया जा सकता है साक्षी के रूप में उस्विकर्थी हुई डिनाई नहीं तो स्विकर्थी है और स्विकर्थी है तो उसके रूप में यूज लाया जा सकता है और उस्विकर्थी के आधार पे न्यायले नेने भी देश सकता है तो इसलिए इन तीनों को यह है कि जब लिखित कथन पेश किया जाता है या इसकी वीरचना की जाती है तो दिनाय करना है, दिनाय वर्नन सहीत करना है, अगर दिनाय नहीं किया तो माला जाएगा वो तथ्थे पर्टिवादी को स्विकार है. नेश्ट और एक गूल सिक्स मुझरई के दावे या स्टैट आप्स या जिसको बोलते हैं मुझरा, क्या होते हैं मुझरा, मुझरा एक बचाव है, जैसे ए और बी के बीच में धनराशिक से सम्मंदित को वाद आता है, एक कहता है कि मैं बी में पांच हजार रुपे मांगता हुए, बी में पांच जार रुपे मांगता हूँ, वो मेरा बुक्तान कर नहीं रहा, तो पड़ती वादी, जब अपना जवाब दावा पस्तुत करता है, तो अब जवाब दावे में यह अभिकत्र कर सकता है, कि वो भी पड़ती वादी में, वो भी वादी में दोजार लेकिन जिस धनदाशी की मांग पर्टिवादी बोरा की जायेगी वो धनदाशी उस नायले की 8-16 अधिकार से अधिकद नहीं होने चाहिए उन दोनों की जो धन्रदाशी की मांग जो जारी है वो नयायले की आर्थिक सिमा से अधिक नहीं होने चाहिए तो मुझरई के दावे में आउशिक तत्व क्या होते हैं उसको मैंने एक इक किस नहां पर लिखा है तो सबसे पहले मुझरई का दावा कौन से वाद में किया जाएगा जब वादे धन की वसूली के लिए को कि B से मुझे 5,000 डिलाए जाए ऐसे वाद में धनराशी निश्चित होनी जी धनराशी निश्चित है और B सामने से दावा करता है कि मुझे 2,000 रुपे मैं भी A में मांगता हूं तो दोनों में ये दोनों धनराशी निश्चत होनी ची। साथ में धनराशी वैद रूप से वसूली यूग्य होनी ची। अगर B कहता है कि मैंने इसे बाजी का कराय किया था। इसलिए मैं बाजी में जीता हूं या मैं जुए में जीता हूं या मैं सक्ते में जीता हूं उसे वसूल करने का अधिकार दिती है उन्हें उसे धर्णाशी के मुझ्रई किया जा सकता है मुझ्रई का दावा किया जा सकता है धर्णाशी अगर मांगो एक वादी है और पट्टी वादी सब्सक्राइब,C,D,2D , पर्टिवधी . एक पर्टिवादी दावाँ या ऑगर सकता है , और तो भी ,दावाँ कीया सPe छाता है कि दर्दाशी नयययले का लगा टीक सिमा से के अन्तवत होना चीह नशाली जिरा अगर माल लो anda कंश्छक दो लाग तक के इसंड के मामले सुन सकता है तो यह तो 5 लाख रूपिय तक इसकी माँव कर रहा है और यह करता है कि मैं 2 लाख रूपिय की मांग करता हूं तो क्या 2,00,00 रुपे ये दोनों इस धनाशिया आ रही है कि नयायले की आर्थिक अधिकायता में ? नहीं आरे है। पाश लाख तक का दावा सिरी नयायले का निश्खण में किया ही नहीं जा सकता। यानि दोनों जो धनाशिया है वो नयायले की आर्थिक सिमा के अधिक होने चाहिए। मुझ्रही के दावे में और मूल दावे में दोनों ये दावे में जो मुझ्रही का दावा किया जा रहा है मूल दावे के विर्थ। दोनों में पक्ष खालों की हैसियत एक होने चीज़े यानि टाइटल एक होना चीज़े अगर वो अलग-अलग हैसियत में एक बादी क्या करता है जैसे A और B के बीच में कॉंटेक्ट हुआ A करता है मैं पांचेज रुपय आपको बूंगा जबाब मेरे लिए मकान बना दोगी B मकान बनाता नहीं है तो A पांचेज रुपय देता नहीं है दोनों में ही समीदा भंग कर दे तो बाद में क्या है A की मुट्टू हो गई एक ही मुर्ट्यू हो गई एक जो निश्पातक है परशाशक है अलाव है वो बी के विरुद वाद लेके आता है कि बी ने मेरा मकान बनाया ने तो वो कहना कि मैंने भी इससे एड़वार किया था वो बुप्तान निंकिया यानि दोनों ही वादों में पक्षकारों की हैसियत स समान होने चाहिए और मुझ्रई का दावा कौन से दिनाख को पीश किया जा सकता है यानि मुझ्रई का दावा का पीश करना है लिखित कर्थन फाइल करने की दिनाख को ही मुझ्रई का दावा फाइल कर देना चाहिए यानि मुझ्रई का दावा क्या हुटता है सानी है कि आ किस दिशन के भी तर आपको जबाद दावा पस्तूत करना था, आप ने जबाद दावा तो पस्तूत कर दिया पढ़ती वादी दिया, लेकिन उसने मुझरई का दावा पस्तूत नहीं किया, और बाद में वो कभी जावता है और कहता है कि मैं भी बादवादी में दो जाज़ पे मांगता हूँ तो ऐसा मुझरई का दावा फाइल नहीं किया जा सकता जब तक कि नयायले अनुमती ना दे तो सिजी से बात है कि मुझरई का दावा कब करना चाहिए लिखित कर्थन फाइल करने के साथ में ही मुझरई का दावा सेट ओफ का दावा फाइल करते न चाहिए अगर उसमें नहीं करता है तो नयायले अनुमती दे तो लिखित कर्थन फाइल करने के बाद में भी मुझरई का दावा किया जा सकता है मुझरही का दावा क्या होता है अब मुझरही का जो दावा सेट ओफ का क्या परभाव क्या होता है एक तो मुझरही का दावा वादी ने किया उसका उत्तर जवाब दावा पड़ती वादी फाइल कर रहा है और उसके साथ में उसने सेट आफ या मुझरई का दावा लगा दिया तो मुझरई का दावा एक अलग वाद का परभाव रखता है मूल वाद तो मांगो A ने फाइल किया और मुझरई का दावा B ने फाइल किया तो मुझ्राई का जो दावा है वो एक अलग वाद के समान चलेगा एक अलग से वाद की तरह चलेगा दो समानतर वाद चलेगे और अगर मूर वाद खारिज हुजाता है खतम हो जाता है या नैल-दवारा के दावे पे इसका कोई एफर्थ नहीं बढ़ेगा मुझ्राई का दावा अलग से चलता रहेगा अब आता है कि मुझ्राई के दावे कितने परकार के होते हैं मुझ्राई के दावे, सैट अफ के दावे दो परकार के होते हैं वैद मुझ्रा और सामने एक मुझ्रा वैद मुझ्रा तो कौन से हैं? जो order 8 rule 6 में बताए हैं यानि वाद्धन, वाद्धन की वसूले से संबननेत होना चीए, निश्चित धन्राशी होनी चीए, एक समयवार में होना चीए, एक हैसियत में होना चीए, वो सारे वो वैद मुझरा है, यानि जिसका विधी उलेख करती है, विधी है, सितिसी विधी ह यानि जिसे कानूनी मुझरा भी बोलते हैं, जिसे law बताती है, वो मुझरा कानूनी मुझरा या बैद मुझरा कहलाता है, अगो सामीक मुझरा कौन से होते हैं, सामीक मुझरा ऐसा मुझरा जो इंगलेड के court of chancery या equity नहीं लेके द्वारा मुझराई के दावे ऐसे सुने जाते हैं, यानि जिसका उलेख विधी में कहीं नहीं है, इंगलेड में common law है, कानून लिखित नहीं है, वहाँ equity न्यायले यानि साम्या के जो न्यायले हैं, वो विधी नहीं भी होने पर भी लोगों को set of के दावे सुनती है, court of chancery या equity न्यायले जो इंगलेड में हैं, व संते हैं, वो मुझ्रा परदां करती हैं, वो सर्थ सामे लिए मुझ्रा बोलते हैं, तो इसमें व्याद मुझ्रा और सामे कुझ्रा में अंतर बताएं, वहाँ पर धन रशी निश्चित होती है, जहाँ दिप्साइड होती है कि इतनी धंगाशी के लिए मुझ्राई का दावा किया जा रहा है। सामेक मुझ्रा में धंगाशे निश्चित हो आउशक नहीं है। यानि ऐ निश्चित धंगाशी के लिए भी सेट ओफ का दावा किया जा सकता है। 2 आयले उसे set of के दावे को सुनने के लिए बांऄ है और वो मुज्रए के दावे को सुनती है और उसमें अनतोष परदान भी करती है लेकिन सामें मुझ्रा साधिकार नहीं मांगा जा सकता है क्यों कि कोई लौ नहीं है लौ नहीं है वहाँ पर सेट अफ कराना नयायले का विवे का अधिकार है नयायले चाहे तो मुझ्रा करा सकता है और नहीं चाहे तो नहीं करा सकता है यानि साधिकार मांग नहीं की जा सकती next अंतर आता है मुझ्रई के दावे वैद मुझ्रई के लिए मुझ्रई के दावे में एक सर्मिवार होना आउशक नहीं है यानि वादी और पड़्टिवादी के बीच में जो दावा और मुझ्रई का दावा दो दावें दावा मूल दावा और जो मुझ्राई का दावा में एक ही सेमेवार में उत्पन हो आउशक नहीं है लेकिन जहां सामने मुझ्रा की बात आती है वहां जो मुझ्राई का दावा है वो एक ही सेमेवार में उत्पन होना आउशक है नेक्ष अंतर रहता है कि वैद मुझरा अगर मुझरई का दावा परित्रिमा हो धी यानि टाइम बाड हो गया है तो सेट ओफ नहीं कराया जाएगा मान दो यहां मुझरई वैद मुझरा या कानूनी मुझरा में क्या है में अंतर यह कि लिखित कतर फाइल करने की तारीक कोई मुझरे का दावा करना चाहिए था अगर नहीं करता टाइम बाड हो गया तो वहां पर नया ले सेट ओफ नहीं कराता है परिसीमा द्वारा वर्जित नहीं होना ची लेकिन सामिक मुझरा सामिया के नया ले टाइम बाड है तो भी अगर कोई मामला टाइम बाड हो गया तो भी वहां पर सेट ओफ करा सकता है वैड मुझरा के लिए कोट फीस देनी होती है सेट ओफ कराने के लिए नया ले में कोट फीस जमा करानी होती है लेकिन जो साम्मेक के मुझरे है एक्विटी वाले नया ले में फीस देने की जवर्थ नहीं है साम्मेक के नया ले में फीस देने की जवर्थ नहीं है तो ये वैद मुझ्रा और साम्मेक मुझ्रा में में अलतर्थी चार्वाज ठीकर ये चुटा कोशन आ जाता है रैवाल नेक्स्ट अपने करते हैं और एट रूल सिक्स एट पर्थी दावा या काउंटर फिल्म पर्थी दावा क्या है? वैसे ही जिस तरह मुझ्राई का दावा वादी के दावे के विरुद किया जाता है वैसे ही पर्थी दावा वादी के दावे के विरुद से अधिकार मांगा जाता है जिसके लिए पर्थी वादी एक अलग वाद भी संसित कर सकता है लेकिन वो अलगवार संसे नहीं कर रहा है वो अपने जवाब दावे में ही counter claim कर देता है परती दावा कर लेता है तो इसको समझेंगे गैसे यह अंतर बाद में मैं बताऊंगे कि कौन सा दावा मुझरई का दावा होगा और कौन सा दावा पड़ती दावा होगा तो पड़ती दावा में जैसे ए 5,000 रुपे के यह बी के विरुद वाद साइब करता है यह तो था मूर दावा अब बी अपना जवाब दावा जब परसूत करता है तो वह कहता है कि मैं ए में 10,000 रुपे मांग रहा हूं मैं ए में 10,000 रुपे मांग रहा हूं तो यह क्या था यह पड़ती दावा था यानि वादी के दावे के विरुध एक काउंटर पड़तिवाद करना है काउंटर दावा के मैं तो सामने इस सिज में इतने पैसे मांग रहा हूं जिसके लिए वो अलग से वार्दी संसित कर सकता है लेकिन वो अलग से वार्द उसे संसित नहीं किया और अपने जवाब दावे में ही काउंटर क्लेम कर देता है पड़ी दावा कर देता है यहां भी वही शर्त है धनार्शी निश्चेतों नीचीए साथ में वो दर दोनों जो पड़ी दावा की जो राशी मांग की जा रही है वो नयायले की आर्थिक्स चेत्रा दिकार के भीतर उनीचीए एक ही सेमेवार में उत्पर हो यह आउशिक नहीं है मुझे रही के दावे में एक सेमेवार में उत्पर होना आउशिक है जबकि पर्टी दावे में एक सेमेवार में उत्पर होना आउशिक नहीं है परतिदावे का परभाव क्या होगा? परतिदावे का परभाव ये होगा कि एक अलग वार्दर जैसे उसमें संस्तित किया है तो इसके परतिदावे से संबंदित रूर है और येट रूल 6-2 चे लेके 6-G तक परतिदावे से संबंदित प्रावधां बताये गए है उसमें क्या क्या बताये है जैसे पड़ती दावे का परभाव क्या होता है एक अलग वाध के समान होता है तो भी 6 B क्या कहता है rule 6 B ये कहता है जब लिखित कतधन वह फाइल करता है फड़ती वाधी लिखित कतर फाइल करता है तो उसे अति वीनेर्दिष्ट रूप से लिखना होगा कि वो भी पड़ति वादी के विरूद इतनी धनारशी की मांग करता है याजिसलो कर्ना होगा तो उसे नेने तेश्ट रूप से उसे कथिं करना होगा, जैसे , पंत्य दामा जी हो कर रहे हैं तो उसे वीनेतषम से लिखना होगा S&C , लिखना होगा कि मैं भिवादी के विस्त इतनी धराशी के मांग करता हूं या इतनी अरफाज से मैं भी मांगता हूँ. Next किसमें आता है? Six C. Six C यह कहता है कि जब परति दावा फाइल हो चुका है और परति दावा फाइल होने के बाद में वादी नैले से आविदन कर सकता है कि मेरे मोल जो दावा है उसको अलग दावे के रुप में सुना जाए और अगर नयाले संतुष्ट हो जाता है तो उसे अलग दावे के रुप में सुना जाएगा और जो पर्टी दावा है उसका अपवर्जन कर दिया जाएगा फिर आता है order 8 rule 6 का C sorry C हो गया दावे का अपवर्जन उसके बाद में आता है D आता है D आता है sorry D D में ये बताया है कि अगर मोल दावा जो A ने B के विरुप किया वो A की गलती के करण खारिज कर देता है ले तो क्या परती दावा भी जो B ने किया है वो भी खारिज हो जाएगा क्या नहीं जलता कि मैंने 6A में बताया कि परती दावे का परभाव क्या होता है एक अलग वाद के समान होता है तो मोल दावा अगर वाद A के गौरा जो सलस्थिता वो खारिज भी हो जाता है तो परती वादी गौरा पर्तिदावा खारिज नहीं होगा, वो नियाले में कंट्टूनूर चलता रहेगा, इसके बाद में आता है कि अगर रूल 6 यह कहता है कि मालो पर्तिवादी ने पर्तिदावा किया, पर्तिदावी का परभाव क्या एक अलग वाद के समान है तो वो क्या मना जाएगा, एक वाद मना जाएगा नया वाद है अब वहां पे पट्टी वादी वादी हो गया तो अब जबाद किसको देना होगा मूल वाद के वादी को देना होगा क्योंकि पट्टी दावे में वो पट्टी वादी हो गया है समझाया जैसे A ने मूल वाद सर्थित किया था B के विरूथ B ने फाइल कर दिया A की विर्ट पट्टी दावा counter claim फाइल कर दिया अब B ने counter claim फाइल किया है तो इसका जवाब किसको देना होगा मूलवाद के वादी को मूलवाद के वादी को इसका जवाब देना होगा और अगर मूलवाद का वादी जब आप देने में व्यतिकरम करता है, डिफोर्टर होता है, तो नयायले उस वादी के विरुद अलग, उस वादी के विरुद नयायले जो समझे वो करवाई कर सकता है। और अगर जी, सिक्स जी ने कहता है कि पटिवादी जो आरा किया गया मुझरई का दावा या पटिवादी दावा अगर सफर हो जाता है, और वादी का मूल दावा खारिज हो जाता है और सफर हो जाता है, तो नयायले धनराशी लिखित कर देगा कि अतिशेष धनराशी कितनी है और कौन सा पक्षकार किस पक्षकार को देगा यह लिखित में और देख सकता है तो यह 6B से लिखे 6G तक पटी दावे से संबंदित प्रोविजर थे यानि पटी दावा अलग से चलता रहता है मुह दावा अलग से चारवाई कर सकता है ठीक है next राता है order 8 rule order 8 rule 7 पत्थक आध्रवू पे पर्दी रक्षा पर्टिवादी जब अपना जवाब दावाः पष्थूत करता है पर्दी करता है तो जितने जितने आधार वाद पत्र में थे उन सब की पर्थक पर्थक पर्दी पर्थी रक्षा करेगा, यह तुम क्या था? मूल दावे के विरुद पर्थी रक्षा कौन करेगा? पर्थी वादी करेगा, और मुझरही के दावे, और पर्थी दावे में कौन पर्थी रक्षा करेगा? वादी करेगा, तो दोलों पक्षकारों को कहा गया है, रूल 7 में, प मूर दावी के विरुद तो पर्दी वादी पर्दी रक्षा करेगा और मुझ्रई का दावा और सेट आफ और काउंटर क्लेम हैं तो वादी पर्दक आधार जितने भी हैं उन पर पर्दी रक्षा करेगा ने रता है और मुझ्रई का दावा य पर्दी दावा पर्दि दावा फाइल किया गया था उस समय उस समय पर्ति रक्षा का को याधार जितने थे पर्ति रक्षा जवाब दावा परसुत कर दिया थे चाहें दोनों ही बख्ष कर वादी है तो पर्ति वादी है तो पर्ति वादी ने और मुझरई और सैट अफ में वादी ने अपनी पर्ति रक्षा फाइल कर दे फाइल करने के बाद में उन्हें कोई नई पड़ती रक्षा उपलग होती है मतलब उन्हें कहता ये भी मैं पड़ती रक्षा में अपनी जबाब दावे में फाइल कर सकता था तो नयायले अगर अनुमति दे तो वो अतिरिक्त पड़ती रक्षा का नया जो आधार बाद में उत्पन हुआ है जवाब दावा या पड़ती दौरा मुझरई या सेट अप में अपना जवाब दावा पस्तुत करने के बाद नया कोई आधार उत्पन हो गया तो नयायले के अनुमति लेकर वो नया आधार भी अपनी पड़ती रक्षा में एड़ी कर सकते हैं जवाब दावे में पस्तुत कर सकते हैं फिर आता है order 8, rule 9 पस्चाक वरती पड़ती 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 रक्षा को further written statement भी बोलते हैं यानि एक बार पर्तिरक्षा फाइल करती है, रिजन स्टेट्मेंट या मुझ रही या पर्तिरक्षा, पर्तिदावें या काउंटर क्लेम के विरुद रिजन स्टेट्मेंट फाइल करती है, फाइल करने के बाद में पक्षकारों को, पक्षकारों को लगता है कि मुझे और फ अभिवचन करना है, उसमें कुछ add करना है, तो अगर नयाले अनुमती देगा, तो वो further प्रतिरक्षा इन इस टेट में add कर सकते हैं, जोर सकते हैं, नयाले ने अनुमती देने की तारिफ से 30 दिन के भीतर भीतर, उनको अपनी परतिरक्षा में वो कथन फाइन करना होता है, ठ फिर आता है एक रूल तैलि कि लिखित कथर पेश करने में ऐसा फ़र रहने पर करिया दोरों बाते आजाएगी इसमें पट्टी वादी पट्टी वादी आजाता है पट्टी वादी लिखित कथर मूल दावे के विरूद पेश करने में ऐसा फ़र रहता है तो क्या होगा उसके विरुद एक पक्षिय कारवाई हो सकती है और ऐसे ही मुझरई और पड़ती दावे के विरुद वादी अगर लिखित कथन फाइल करने में ऐसा फार रहता है तो उसके विरुद भी कारवाई नयायले कर सकता है यानि अगर कोई वेक्षिक पक्षकार पहले उसके विरुद एक पक्षिय कारवाई कर सकता है अब आता है लाश्त मुझरई और सेट ओफ और कारवाई के दावे में अंतर क्या है तो अंतर है सबसे पहला कि सेट ओफ का जो कारवाई होती है सेट ओफ के जो कारवाई होती है वो क्या है वार्दी के धर संबंदी दावे के विरुद बचाओ संबंदी कारवाई है एक्षन है रिएक्षन नहीं है एक्षन है ए बी के विरुत कारवाई कर रहा है तो बी भी कहता है मैं भी इतने पैसे इसमें मांग रहा हूं मतलब वो कम पैसे की मांग कर रहा है तो वो बचाओ कर रहा अपना कि इतने पैसे तो मैं भी मांगता हूं यह अपना बचाओ कर रहा है और जबकि कांटर क्लेम साल गूत रूप से एक पट्टी वाद है मतलब अलग से वाद स्फाइल किया जा रहा है कंटर क्लेम में ठीक है तो यह एक्षित है सेट ओफ और कांटर क्लेम क्रोस एक्षिन रियक्षिन है कि सेट ओफ का जो वाद है उसमें अभीनिश्चिक धनाशी एक ही समयवार में उत्पन होनी आउशक है यानि A और B जो पैसे एक दूसरे से मांग कर रहे हैं वो एक ही समयवार में होना आउशक है जबकि counter claim में एक ही समयवार में मांग का होना आउशक नहीं है निचे अंतरा आता है कि set of की या मुझरे के दावी की मांग कब तक हो की جा सकती है कब तक सल्सित किया जा अकिता है यारी वाद सल्सित किये जाने की तारिक से वस्वली ऊग कि यानि just जो B है जो सेट ऑप मुझरे का तावा करना चाहरा है। उसका अधिकार कब तक होना चाहिए। जो वादी अभड़े करें है तक भी का वाद धनाशी वसूल करणे का अधिकार होना चाहिए। समझाया नहीं है जैसे a b के विर्वाद संस्तित कर रहा है और b कह रहा है मैं भी इसमें मुझ्रही का दावा करता है तो जो मुझ्रही के दावी b की अधिकार अब तक बना रहना चाहिए जब तक कि a वाद संस्तित कर रहा है कि तारीख तक यानि ये ने अगर जन्वरी में वाज संस्तित किया तो भी भी जन्वरी की जन्वरी तक पैसे मांगने का अधिकारी होना चाहिए यानि सेट ओफ की मांग कब करड़ की जा सकती है जब मुल्क दावे में वादी वाज संस्तित करने की तारीख को पर्तिवादी का सेट ओफ कराने का अधिकार हो या धन्राशी वसूल करने का अधिकार हो तक तक इसमें आता है पर्तिदावा पर्तिवादी का काउंटर क्लेम कर रहा है तो उसका अधिकार कब तक होना चाहिए लिखित कतन दाखिल किये जाने की तारीफ तक उसका अधिकार बना रहना चाहिए लिखित कतन यहां तो वाद संस्क्रत करने की तारीफ तक और वहां रिजन इस्टेटमेंट फाइल करने की तारीफ तक अगर उसका अधिकार है धन्दाशी वसूल करने का तो वो पड़ती दावा काउंटर क्लेव कर सकता है सेट ऑप्स की परकर्टी के सी बचाओ की धाल के समाल है यानि वादी बीग के विरुद आक्रमन करना है तो बीग है कर रहा है अपना बचाओ कर रहा है सेट ऑप्स के द्वारा या मुझ्रही के तो अपना बचाओ कर रहा है जबकी कांटल ग्लेम की परकरती केसी है पट्टी दावी की तर्करती एक तलवारगी वहाती है वह सामने से अकरमन कर रहा है यहցकलता है ठाल 10 እ जारुपे मांगं रहा हुं और पर्तिवादी उससे कम धनाशी माम करता है तो वो मुझ्रेई का दावा है और अधिक की माम कर लेता है वादी से अधिक की धनाशी माम कर लेता है अगर पर्तिवादी तो वो पर्तिदावा काउंटर क्लेम है तो ये कुछ हलता थे मुझ्रेई की दावे और पर्तिदावे में, I hope समझाया होगा, आगे हम ओर्डर नए करें अरे वीडियो में, thank you so much.